नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप? मुझे आशा है कि आप सभी अपने परिवार सहित प्रसन्न और स्वस्थ होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि हम आपकी कक्षा 10 की पाठ्य पुस्तक के एक बहुत ही महत्वपूर्ण पाठ भारत में राष्ट्रवाद पर चर्चा कर रहे हैं। पिछले अंक में हमने असहयोग आंदोलन के प्रति आदिवासियों और बागान मजदूरों के रुख, स्वराज पार्टी, साइमन कमीशन, आर्थिक महामंदी, पूर्ण स्वराज प्रस्ताव, सविनय अवज्ञा आंदोलन, असहयोग आंदोलन और सविनय अवज्ञा आंदोलन में अंतर, सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान घटी घटनाएँ और द्वितीय गोलमेज सम्मेलन आदि के बारे में पढ़ा था। अब हम आगे की चर्चा करते हैं। बच्चों, अब हम उन सामाजिक वर्गों पर नजर डालते हैं जिन्होंने सविनय अवज्ञा आंदोलन में भाग लिया। उनके आंदोलन में शामिल होने के क्या कारण थे, उनके आदर्श क्या थे और वे स्वराज का क्या अर्थ लगाते थे। सबसे पहले हम ग्रामीण क्षेत्रों की ओर चलते हैं। गाँव के अमीर किसान समुदाय जैसे गुजरात के पटेल और संयुक्त प्रांत के जाटों ने आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिया। महामंदी के कारण इनकी नकदी फसलों के उत्पादन से होने वाली आमदनी काफी कम हो गई थी, जबकि सरकार अपना पूरा भू राजस्व वसूलने पर अड़ी थी। यह अमीर किसान बिरादरियाँ भू राजस्व में कमी होने की आशा में सविनय अवज्ञा आंदोलन में शामिल हुई थी, लेकिन जब इनकी आशा पूरी हुए बिना ही 1931 में आंदोलन स्थगित हो गया तो उन्हें बहुत ही निराशा हुई। इसलिए जब 1932 में आंदोलन दोबारा आरंभ हुआ तो इनमें बहुतों ने दोबारा इसमें भाग लेने से इनकार कर दिया। बच्चों, अब हम बात करते हैं निर्धन किसानों की। उनकी मुख्य परेशानी जमींदारों द्वारा उनसे वसूले जाने वाले भारी लगान से संबंधित थी। महामंदी के कारण छोटे किसान जमींदारों को लगान देने में असमर्थ थे और चाहते थे कि बगाए लगान उनका माफ कर दिया जाए। वह समाजवादियों और कम्युनिस्टों द्वारा चलाए जाने वाले उग्र आंदोलनों में भी प्राय शामिल हो जाते थे। कांग्रेस धनी किसानों और जमींदारों का समर्थन खोने के डर से निर्धन किसानों के लगान नहीं अभियान को समर्थन देना नहीं चाहती थी। इसलिए कांग्रेस और निर्धन किसानों के बीच के संबंध अनिश्चित ही बने रहे।
बच्चों, अब हम व्यापारी वर्ग की बात करते हैं। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान व्यापारी वर्ग ने मोटा मुनाफा कमाया और वह शक्तिशाली बन गया। अब वह अपना विस्तार करना चाहते थे, लेकिन औपनिवेशिक नीतियाँ उनके मार्ग में बाधक थीं। वह विदेशी वस्तुओं से प्रतियोगिता से संरक्षण चाहते थे और रुपए स्टर्लिंग के बीच ऐसी विनिमय दर चाहते थे जो कि आयातों को हतोत्साहित करें। उन्होंने अपने व्यापारिक हितों के संवर्धन के लिए 1920 में भारतीय औद्योगिक एवं वाणिज्यिक कांग्रेस यानी आईआईसीसी तथा 1927 में भारतीय उद्योग एवं व्यापार परिसंघ यानी एफआईसीसीआई यानी फिक्की की स्थापना की। पुरुषोत्तम दास ठाकुरदास तथा घनश्याम दास बिड़ला जैसे अग्रणी उद्योगपतियों के नेतृत्व में व्यापारी वर्ग ने भारतीय अर्थव्यवस्था पर औपनिवेशिक नियंत्रण का विरोध किया तथा सविनय अवज्ञा आंदोलन के पहले चरण में इसका समर्थन किया। व्यापारियों ने विदेशी वस्तुओं को खरीदने और बेचने से इनकार कर दिया तथा सविनय अवज्ञा आंदोलन के लिए आर्थिक सहायता भी दी। अधिकांश व्यापारी स्वराज को एक ऐसे समय के रूप में देखते थे जब भारतीय व्यापार पर लगे औपनिवेशिक बंधन हट जाएँगे। लेकिन गोलमेज सम्मेलन की विफलता के बाद व्यापारी समूह उतने उत्साहित नहीं रहे। वह उग्र गतिविधियों के प्रसार और व्यवसाय में लगातार व्यवधान उत्पन्न होने से आशंकित थे। वह कांग्रेस के युवा सदस्यों के समाजवाद के प्रभाव में आने से भी चिंतित थे। बच्चों, अब जरा औद्योगिक मजदूर वर्ग की बात करें। नागपुर क्षेत्र को छोड़कर औद्योगिक मजदूर वर्ग ने सविनय अवज्ञा आंदोलन में बड़े पैमाने पर भाग नहीं लिया। कांग्रेस के उद्योगपतियों के निकट आने के कारण औद्योगिक मजदूर उससे दूर हो गए। हालाँकि कुछ जगहों पर मजदूरों ने कुछ चुनिंदा गांधीवादी कार्यक्रमों को अपनाया और अपने हित के मुद्दे जैसे मजदूरी में वृद्धि और खराब काम की दशाओं में सुधार आदि भी उठाए। 1930 में रेलवे कर्मचारियों और 1932 के गोदी कर्मचारियों ने हड़ताल की। 1930 में छोटा नागपुर की टिन खदानों के हज़ारों मजदूरों ने गांधी टोपी पहनकर विरोध रैलियों और बहिष्कार अभियानों में भाग लिया। हालाँकि कांग्रेस मजदूरों की मांगों को अपने संघर्ष का एक भाग बनाने के प्रति अनिच्छुक थी, क्योंकि उसे लगता था कि इससे उद्योगपति आंदोलन से दूर हो जाएँगे और उपनिवेश विरोधी शक्तियों में फूट पड़ जाएगी। बच्चों, अब हम महिलाओं की आंदोलन में भागीदारी की बात करते हैं।
सविनय आंदोलन में महिलाओं ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। उन्होंने नमक बनाकर कानून तोड़ा, विदेशी कपड़ों और शराब की दुकानों पर धरना दिया, विरोध प्रदर्शनों में भाग लिया। बहुत सी महिलाएँ जेल भी गईं। आप अपनी पुस्तक का चित्र नौ देखिए। महिलाएँ राष्ट्रवादी जुलूसों में भाग ले रही हैं। इनमें से बहुत सी महिलाएँ तो ऐसी थीं जो अपने जीवन में पहली बार अपने घर से निकली थीं। इनमें बहुत सी वृद्धा थीं और बहुत सी ऐसी माएँ थीं जो अपनी गोद में बच्चा लिए हुए आंदोलन में भाग लेती थी। हालाँकि शहर और गाँव दोनों ही जगह केवल उच्च वर्ग की महिलाओं ने ही आंदोलन में भाग लिया। हालाँकि सार्वजनिक जीवन में बढ़ती भूमिका के बावजूद महिलाओं की स्थिति में कोई आमूलचूल परिवर्तन नहीं हुआ। स्वयं गांधी जी और कांग्रेस भी आंदोलन में महिलाओं की केवल प्रतीकात्मक उपस्थिति ही चाहते थे और वह महिलाओं को उनकी आदर्श पत्नी, आदर्श माँ और आदर्श गृहिणी की परंपरागत भूमिका में ही देखना चाहते थे। लंबे समय तक कांग्रेस ने महिलाओं को संगठन में कोई महत्वपूर्ण पद नहीं दिया। तो बच्चों, अब हम सविनय अवज्ञा आंदोलन की सीमाओं के बारे में बात करेंगे। प्यारे बच्चों, वैसे तो सविनय अवज्ञा आंदोलन जनता के अधिकांश वर्गों की अत्यंत व्यापक भागीदारी वाला आंदोलन था, लेकिन फिर भी इसकी कुछ सीमाएँ थीं और जनता के कुछ ऐसे वर्ग थे जो उससे छूट गए थे, जैसे दलित और मुसलमान। तो आइए चर्चा शुरू करते हैं और देखते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन की कुछ प्रमुख कमियों या सीमाओं को और बात करते हैं इनके कारणों और परिणामों की। लेकिन सबसे पहले नजर डालते हैं इस बात पर कि इस आंदोलन के प्रति दलितों का क्या रुख रहा और उसके क्या कारण थे। देश के अछूत जो 1930 के आसपास अपने को दलित कहने लगे थे, स्वराज की अवधारणा से प्रभावित नहीं हुए। ऊंची जाति के हिंदुओं के नाराज हो जाने के डर से लंबे समय तक कांग्रेस ने दलितों की अनदेखी की, लेकिन गांधी जी ने दलितों, जिन्हें वह हरिजन कहते थे, की दशा सुधारने और छुआछूत खत्म करने के लिए समाज सुधार के काम शुरू किए और इसे कांग्रेस का एक मुख्य कार्यक्रम बना लिया। लेकिन दलित नेता अपने समुदाय की समस्याओं के समाधान के लिए गांधी जी के सामाजिक समाधान की अपेक्षा राजनीतिक समाधान को उपयुक्त मानते थे। वह दलितों के लिए शिक्षण संस्थाओं और सरकारी नौकरियों में आरक्षण तथा दलितों के लिए पृथक निर्वाचक मंडल हासिल करके उनका राजनीतिक सशक्तिकरण करके उनकी दशा सुधारना चाहते थे।
इसलिए सविनय अवज्ञा आंदोलन से दलित प्राय दूर ही रहे, विशेषकर महाराष्ट्र और नागपुर क्षेत्र में, जहाँ उनका संगठन अपेक्षाकृत अधिक शक्तिशाली था। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने 1930 में डिप्रेस्ड क्लासेस एसोसिएशन की स्थापना करके दलितों को संगठित किया। दूसरे गोलमेज सम्मेलन में अंबेडकर ने गांधी जी के प्रस्तावों का विरोध किया और दलितों के लिए पृथक निर्वाचक मंडल की मांग की। जब अंग्रेजों ने अंबेडकर की यह मांग मान ली तो इसके विरोध में गांधी जी आमरण अनशन पर बैठ गए। उनका कहना था कि पृथक निर्वाचन दलितों को सदा के लिए हिंदू समाज से पृथक कर देगा, इसलिए यह नहीं होना चाहिए। अंततः अंबेडकर ने गांधी जी के नैतिक दबाव को मानते हुए पृथक निर्वाचक मंडल की अपनी मांग छोड़ दी और कांग्रेस ने उनकी आशा से भी अधिक सीटें केंद्रीय और प्रांतीय विधायी परिषदों में दलितों के लिए आरक्षित कर दी, लेकिन निर्वाचक मंडल सामान्य ही रखा। गांधी जी और अंबेडकर के बीच यह समझौता सितंबर 1932 में हुआ और इसे पूना पैक्ट कहते हैं। हालाँकि दलित आंदोलन कांग्रेस के नेतृत्व में चलने वाले राष्ट्रीय आंदोलन के प्रति आशंकित ही बना रहा। बच्चों, अब हम मुसलमानों की बात करते हैं। खिलाफत आंदोलन की समाप्ति के बाद मुसलमानों ने फिर से कांग्रेस से दूरी बना ली। उनका कहना था कि कांग्रेस का झुकाव हिंदू महासभा जैसे संगठनों की ओर अधिक है। 1927 में कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच गठबंधन की संभावना तब बनी जब कांग्रेस मुस्लिम लीग की केंद्रीय और प्रांतीय विधायिकाओं में मुस्लिमों के आरक्षण की अनुचित मांग को भी मानने को तैयार हो गई, लेकिन हिंदू महासभा के एम आर जयकर के जोरदार विरोध के कारण ऐसा नहीं हो पाया और गठबंधन की संभावना समाप्त हो गई। मुसलमान कांग्रेस को एक हिंदू संगठन के रूप में ही देखते रहे, इसलिए सविनय अवज्ञा आंदोलन में मुसलमानों की भागीदारी अत्यंत ही सीमित रही। प्यारे बच्चों, यहाँ हमें भारत के क्रांतिकारियों के बारे में भी कुछ चर्चा करनी चाहिए। बहुत से राष्ट्रवादियों का यह मानना था कि अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई अहिंसा से नहीं जीती जा सकती। 1928 में दिल्ली के फिरोज शाह कोटला मैदान में एक बैठक करके हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी यानी HSRA की स्थापना की गई। इसके नेताओं में भगत सिंह, जतिन दास तथा अजय घोष थे। भारत के विभिन्न भागों में नाटकीय कार्रवाइयों की श्रृंखला के द्वारा HSRA ने ब्रिटिश शक्ति के कुछ प्रतीकों को निशाना बनाया। अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस में भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त ने केंद्रीय विधान परिषद में एक बम फेंका। उसी साल जिस ट्रेन में लॉर्ड इरविन यात्रा कर रहे थे, उसे बम से उड़ाने की कोशिश की गई। जब भगत सिंह पर मुकदमा चलाकर उन्हें फांसी दी गई, तब वह केवल 23 वर्ष के थे। अपने मुकदमे के दौरान भगत सिंह ने कहा कि वह बम और पिस्तौल के संप्रदाय को महिमा मंडित नहीं करना चाहते, अपितु समाज में क्रांति चाहते हैं। उनके भाषण का एक अंश था, क्रांति मानव का अहरणीय अधिकार है, स्वतंत्रता सभी का अहस्तांतरणीय जन्म सिद्ध अधिकार है, श्रमिक ही समाज का वास्तविक धारणकर्ता या पालन करता है। इस क्रांति की बलिवेदी पर चढ़ाने के लिए हम अपनी जवानी को धूप बत्ती की तरह लाए हैं, क्योंकि इस उदात्त उद्देश्य के लिए कोई भी बलिदान महान नहीं है। हम संतुष्ट हैं, हम क्रांति के आगमन की प्रतीक्षा कर रहे हैं। इनकलाब जिंदाबाद। तो बच्चों, देखा आपने क्रांतिकारियों के विचार कितने ऊंचे और उदात्त थे। यहां आप एक बात और देखो, भगत सिंह जैसे क्रांतिकारी भी हिंसा को कोई बहुत अच्छी बात नहीं मानते थे। इससे यह सिद्ध होता है कि महात्मा गांधी का अहिंसा और सत्याग्रह का विचार ही मानव की मूल प्रकृति के अनुकूल है। तो बच्चों, अब हम आते हैं हमारे कार्यक्रम के आपके सबसे पसंदीदा भाग पर, जी हाँ, प्रश्नोत्तरी यानी क्विज टाइम। तो बच्चों, हमारा पहला प्रश्न है, औद्योगिक मजदूर सविनय अवज्ञा आंदोलन में बड़े पैमाने पर शामिल क्यों नहीं हुए? और आपके विकल्प हैं, ए, कांग्रेस की बड़े उद्योगपतियों के साथ निकटता के कारण, बी, अंग्रेजी सरकार के डर के कारण, सी, अंग्रेजी सरकार के अच्छे कामों से खुश रहने के कारण, और डी, अच्छी मजदूरी और काम की बेहतर दशाएं मिलने के कारण। तो बच्चों, आप इसका क्या उत्तर देंगे? जी हाँ, बिल्कुल सही पहचाना आपने, इसका उत्तर है ए, कांग्रेस की बड़े उद्योगपतियों के साथ निकटता के कारण। अब आते हैं अगले प्रश्न पर। उद्योगपति और व्यापारी सविनय अवज्ञा आंदोलन के दूसरे चरण में उसमें भाग लेने के प्रति अनिच्छुक क्यों थे? आपके विकल्प हैं ए, व्यवसाय में लंबे समय तक व्यवधान उत्पन्न होने की आशंका के कारण, बी, उग्रपंथी गतिविधियों के प्रसार की आशंका के कारण, सी, कांग्रेस के युवा सदस्यों के समाजवाद के प्रभाव में आने की चिंता के कारण, और डी, उपरोक्त सभी। तो बच्चों, क्या उत्तर होगा? जी बिल्कुल सही पहचाना आपने, इसका उत्तर है डी, उपरोक्त सभी।
अब अगले प्रश्न पर आते हैं। कांग्रेस निर्धन किसानों के लगान नहीं अभियान को समर्थन क्यों नहीं देना चाहती थी? और आपके विकल्प हैं ए, धनी किसानों और जमींदारों का समर्थन खोने के डर से, बी, निर्धन किसानों की मांग अनैतिक होने के कारण, सी, अंग्रेज़ सरकार के डर के कारण और डी, निर्धन किसानों के द्वारा हिंसा किए जाने के डर से। तो जी बच्चों, आपके मन में क्या इसका उत्तर आ रहा है? जी हाँ, इसका उत्तर है पहला, यानी कि ए, धनी किसानों और जमींदारों का समर्थन खोने के डर से। अब अगले प्रश्न पे आते हैं। 1932 में सविनय अवज्ञा आंदोलन दोबारा शुरू होने पर बहुत से धनी किसानों द्वारा उसमें भाग लेने से इनकार क्यों कर दिया गया? और आपके विकल्प हैं ए, अंग्रेज़ सरकार से डर के कारण, बी, मुस्लिम लीग के भड़काने पर, सी, धनी किसानों की भू राजस्व में कमी की मांग के पूरा हुए बिना ही गांधी जी द्वारा 1931 में सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्थगित किए जाने से निराश होकर, और डी, उपरोक्त सभी। तो क्या उत्तर होगा बच्चों? बिल्कुल ठीक, इसका उत्तर है सी। अब हम अगले प्रश्न पर आते हैं। तो अगला प्रश्न है बच्चों, डिप्रेस्ड क्लासेस एसोसिएशन की स्थापना किसने और कब की? आपके विकल्प हैं ए, गांधी जी ने 1932 में, बी, डॉक्टर अंबेडकर ने 1930 में, सी, पेरियार ने 1931 में और डी, ज्योतिबा फुले ने 1890 में। तो बताइए क्या सही उत्तर होगा? जी बिल्कुल ठीक पहचाना आपने, इसका उत्तर है बी, अंबेडकर ने 1930 में। तो बच्चों, अब हमारा अगला प्रश्न है, हिंदू महासभा के किस नेता के जोरदार विरोध के कारण कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच 1927 में होने वाला संभावित गठबंधन टूट गया? और आपके विकल्प हैं A, Madan Mohan Malviya, B, Lala Lajpat Rai, C, M R Jayakar और डी, सी आर दास। तो जी बच्चों, बिल्कुल ठीक आपने पहचाना, ये है सी, एम आर जयकर। अगले प्रश्न पे आते हैं बच्चों, गांधी जी ने अछूतों को क्या नाम दिया था? आपके विकल्प हैं ए, अनुसूचित जाति, बी, अनुसूचित जनजाति, सी, अन्य पिछड़ा वर्ग और डी, हरिजन। तो बच्चों, आपके दिमाग में क्या उत्तर आया? जी बिल्कुल, इसका उत्तर है डी, हरिजन। तो बच्चों, हमारा अगला प्रश्न है, गांधी जी के राष्ट्रीय आंदोलन में आने से पहले कांग्रेस ने अछूतों या दलितों की उपेक्षा क्यों की थी? और आपके विकल्प हैं ए, उच्च जाति के सवर्ण हिंदुओं के नाराज़ हो जाने के डर से, बी, अंग्रेज़ों के डर से, सी, आर्थिक कारणों से और डी, दलितों की पहले से ही अच्छी हालत होने के कारण। तो जी बच्चों, आपने बिल्कुल सही सोचा है, इसका उत्तर है ए।
तो बच्चों, अब हमारा अगला प्रश्न है, खिलाफत आंदोलन के बाद से मुसलमान कांग्रेस से दूर क्यों हो गए थे? और आपके विकल्प हैं ए, क्योंकि कांग्रेस की हिंदू महासभा जैसे हिंदू राष्ट्रवादी संगठनों से निकटता बढ़ गई थी, बी, अंग्रेजों द्वारा भड़काने के कारण, सी, मुस्लिम लीग के षड्यंत्र के कारण और डी, उलेमाओं के भड़काने के कारण। तो जी बच्चों, आपने बिल्कुल सही पहचाना, इसका उत्तर है ए। तो बच्चों, आज हम इस पाठ पर यहीं तक चर्चा करेंगे, लेकिन हमने इस बात पर भी विचार किया कि अमीर और निर्धन किसानों, व्यापारियों और उद्योगपतियों, औद्योगिक मजदूरों तथा महिलाओं ने सविनय अवज्ञा आंदोलन में किस प्रकार भाग लिया। हमने सविनय अवज्ञा आंदोलन की सीमाएँ भी देखी और क्रांतिकारियों के बारे में भी बात की। आशा है आपको चर्चा रुचिकर और उपयोगी लगी होगी। आज हमने जहाँ तक बात की है वहाँ तक के खंड को आप अपनी पुस्तक में से भी अवश्य पढ़ें, इससे आपकी समझ बेहतर होगी। तो बच्चों, स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, खेल कूद और ढेर सारी मस्ती कीजिए, लेकिन मन लगाकर ढेर सारी पढ़ाई भी कीजिए। तो अब आपसे अगले अंक में फिर से भेंट होगी, तब तक के लिए नमस्कार।